Hello everyone, good evening, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय श्री राम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी लोगों का EduTap Teaching Pariskha में तहे दिल से स्वागत है। कैसे हो आप सब लोग? I hope सब बढ़िया हैं, अच्छे से अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। हेलो हबीबा, गीता कुमारी, ठीक है गीता कुमारी जी कोई बात नहीं। मेहराब और डव क्या होता है वो मैं आपको आज सेशन में एक्सप्लेन कर दूंगी, उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी है जो हम प्रैक्टिस करेंगे। Mamta Singh good evening, Khushi Kumari good evening, Malika Rani, Sufi, Sofiur Rahman ji, Asif Kamal, Habiba, Ayesha Siddiqui. I hope friends सब ऑलमोस्ट जुड़ गए हैं। प्लीज़ यार जितना हो सके सेशन को शेयर ज़रूर कीजिए, ठीक है। सेशन शेयर करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। गुड इवनिंग कोमल थांगे जी। तो फ्रेंड्स आप ढीले तो नहीं पड़ रहे ना? अब मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग थोड़े से ढीले पड़ रहे हो कि ठीक है यार अब पता नहीं कब एग्ज़ाम आएगा, कब क्या होगा, तैयारी करें, पेपर निकलेगा नहीं निकलेगा। फ्रेंड्स कम ऑन, ऐसा मत सोचो। सभी लोगों को पता है कि एग्ज़ाम आएगा, CTET भी होगा, KVS भी होगा, आर्मी पब्लिक स्कूल हो रहा है, बहुत सारे स्टेट टेट भी हो रहे हैं, तो आप लोग हिम्मत मत हारें, प्लीज़ अपनी तैयारी को जारी रखिए। कभी भी नोटिफिकेशन आ सकती है, ठीक है। तो आप ऐसा मत सोचो कि जब आएगी तब पढ़ना शुरू करोगे, जब आएगी तब टाइम कम होगा, आप नहीं पढ़ पाएंगे। ये बात ध्यान में रखिएगा मेरे दोस्तों, ठीक है। Thank you so much Khushi Kumari ji session share करने के लिए। साकी लसर जी हेलो। तो चलो आकांक्षा भारद्वाज जी, जो बहुत सारे बच्चे जुड़ गए हैं, तो चलो फटाफट से सेशन को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि क्वेश्चन कैसे हैं, मॉक टेस्ट में क्या-क्या है। ये रहा आपका पहला क्वेश्चन। किसी ने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि मैम प्लीज़ पेडागॉजी के क्वेश्चंस भी सेशन में लाइएगा, तो लो आप एक बार ही बोलते हो फ्रेंड्स, मैं वो चीज़ पक्का करती हूँ। सेशन में आज मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस पेडागॉजी से भी रखे हैं। ये रहा आपका पहला सवाल। A teacher asked every child to use some waste material from their home and make something useful out of it. एक टीचर ने क्या बोला बच्चों को कि यार वेस्ट मटेरियल को लें, ठीक है, और उस वेस्ट मटेरियल से कोई चीज़ बनाए, यूजफुल चीज़ बनाए। The pedagogical intention of the teacher is not to, उन्होंने बोला है कि जो पेडागॉजिकल इंटेंशन आपको बतानी है, ठीक है, वो क्या नहीं है, नेगेटिव स्टेटमेंट कौन सी है मेरे दोस्तों, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया। हमेशा ध्यान रखना, हम कभी-कभी क्या करते हैं, क्वेश्चन को इतनी जल्दी से पढ़ते हैं कि नॉट पर फोकस नहीं करते, ठीक है। आप लोगों को नॉट पर, एक्सेप्शन पर, इन चीज़ों पर बहुत फोकस करना है। अपनी एनर्जी को एग्जाम में लो रखना है। हम एग्जाम में ना एक्साइटेड हो जाते हैं, अच्छा वाह ये तो हमें क्वेश्चन आता है, फटाफट से पढ़ते हैं और आंसर टिक करते हैं और ये देखते ही नहीं है कि पूछा क्या है। जल्दी से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। अ, आकांक्षा भारद्वाज जी, मैक्सिमम जूम किया हुआ है मैंने क्वेश्चन को, अगर आपको दिख नहीं रहा, ठीक है, तो आप प्लीज ऐसा करो, अपनी स्क्रीन की चैट विंडो को क्लोज करो और क्वेश्चन को पढ़ लो। तो चलो बहुत सारे लोगों का आंसर आ गया है, तो ऑप्शंस डिस्कस करती हूँ, आंसर डिस्कस करती हूँ। पहला ऑप्शन था जज the best student out of the class, ठीक है। फ्रेंड्स, एक टीचर का कभी भी ये मोटिव नहीं होता कि जो बेस्ट स्टूडेंट है उसको जज किया जाए। एक टीचर का मोटिव होना चाहिए कि जो स्टूडेंट्स थोड़े बहुत वीक हैं उन्हें ऊपर करा जाए, उनको अप टू the mark लाया जाए। ये मोटिव होना चाहिए किसी भी टीचर का। ये नहीं देखना चाहिए कि अच्छा कोई कॉम्पिटिशन कराओ, ये वाला बच्चा बेस्ट है, तो इसलिए कभी भी कंपटीशन नहीं कराना है। कभी भी हमें कोई भी असाइनमेंट देनी है तो ये सोच के नहीं देना कि बेस्ट बच्चा कौन है क्लास में, हम वो निकालेंगे। तो ये गलत स्टेटमेंट थी। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर था मेरे दोस्तों। ऑलमोस्ट सभी लोगों ने करेक्ट आंसर लगाया, ठीक है। अ, आरती कुमारी जी, क्वेश्चन नहीं दिख रहा, चैट विंडो को क्रॉस करके क्वेश्चन को देखो, क्योंकि क्वेश्चन मैंने अपनी तरफ से मैक्सिमम जूम किया है जितना हो सकता है, ठीक है। अब कुछ बच्चे थर्ड ऑप्शन को टिक कर रहे हैं, make children understand the concept of recycle, reuse and reduce. Friends, उन्होंने पूछा है जो पेडागॉजिकल इंटेंशन नहीं है, आपसे स्टेटमेंट में नॉट दिया है, तो आपको नेगेटिव स्टेटमेंट चुननी थी जो ऑप्शन नंबर वन में थी कि जज the student of the class, ठीक है, best student of the class को जज करना। यार हमारा काम कोई best student of the class को जज करना नहीं है, ठीक है। आपको कभी भी ये नहीं सोचना ये वाला बच्चा बेस्ट है इसको मैं निकालता हूं, मैं कोई कंपटीशन कराऊंगा, कोई टास्क दूंगा ये देखने के लिए कि चलो क्लास में कौन बेस्ट है। नहीं फ्रेंड्स, ये एटीट्यूड कभी टीचर का नहीं होना चाहिए। अगर कोई बच्चा थोड़ा सा आपको लगता है कि पढ़ाई में हल्का ऊपर नीचे है, ठीक है, उसके नंबर थोड़े से कम आते हैं, लेकिन आप उस पर मेहनत करके उसको अच्छा स्कोर दिलवा सकते हैं, तो वो आपका मोटिव होना चाहिए एज अ टीचर, ठीक है। ठीक है आयशा जी, अ, बिल्कुल आपने नॉट नहीं देखा तभी में भी आपने गलत आंसर लगा दिया, ठीक है। ध्यान रखिएगा मेरे सभी दोस्तों कि आप लोगों को, ठीक है, नॉट जरूर देखना है। Next question friends, formative assessment in EVS at primary stage does not include. Formative assessment जो होती है वो क्या इंक्लूड नहीं करती, ठीक है। अब ये आपको बत-, आप ये बताओ, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन में रचनात्मक आकलन डैश को शामिल नहीं करता। Identification of learning gaps of student, identification of deficiency in teaching, enhancement of student learning या फिर grading and ranking of student. ठीक है, आपको नॉट पूछा है दोस्तों, ध्यान रखना, जल्दबाजी में करेक्ट आंसर मत इनकरेक्ट मत कर देना। Thank you so much Jatin ji, अ, आपको जो नेशनल पार्क की वीडियोस अच्छी लगी, thank you, thank you so much. ठीक है, I hope सबको नेशनल पार्क याद भी हो गए होंगे। सेशन के लास्ट में जुड़ना, आज फिर से सारे नेशनल पार्क्स आपको रिवाइज करा के जाऊंगी ताकि आपको अच्छे से फिर से याद हो जाए। तो चलो, बहुत बढ़िया, मेरे सभी दोस्तों ने करेक्ट आंसर लगाया है option number 4, grading and ranking a student. Friends, आपको हमेशा याद रखना है, कभी भी आपको बच्चों को ग्रेड या रैंक करने के लिए, ठीक है, कभी भी कोई भी असेसमेंट नहीं देनी कि यार मैं रैंक करूं, अच्छा प्रिया फर्स्ट नंबर पे है, राकेश सेकंड नंबर पे है क्लास में, या फिर, अ, मान लो कोई भी नाम लगा लो आप, पंकज लास्ट नंबर पे है, ये आपको कभी भी नहीं करना। Grading and ranking of student आप कभी भी नहीं करेंगे एज अ टीचर, ये आपका मोटिव नहीं होना चाहिए मेरे फ्रेंड्स। बहुत बढ़िया, सभी ने करेक्ट आंसर लगाया है, शाबाश। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे दोस्तों, ये रहा आपके सामने, फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर बताएं। मैं क्वेश्चन रीड करती हूँ आपके लिए। A science teacher administered a test after teaching the topic on respiration, ठीक है, and observed that majority of student did not understand. एक साइंस की टीचर ने एक चैप्टर पढ़ाया श्वसन का, रेस्पिरेशन का, और टेस्ट लिया। जब, जब टेस्ट लिया तो टीचर ने ये देखा कि बच्चे अंडरस्टैंड नहीं कर पाए कंसेप्ट, बहुत सारे बच्चे। The difference between respiration and breathing जो है बच्चों को नहीं समझ आ पाया। अब ये कॉन्सेप्ट वो समझ ही नहीं पाए कि यार रेस्पिरेशन क्या होती है और ब्रीदिंग क्या होती है। This could be due to the reason. अब इसके पीछे रीजन क्या है मेरे दोस्तों, इसके पीछे कारण क्या है? There was usually lot of indiscipline in her class, की क्लास में बहुत ज़्यादा इनडिसिप्लिन था, बच्चे बहुत शोर मचा रहे थे, इसीलिए बच्चे समझ नहीं पाए। She could not explain the related concept effectively in the class. Teacher अच्छे से नहीं एक्सप्लेन कर पाई, इफेक्टिवली नहीं समझा पाई क्लास में कॉन्सेप्ट को। She was not there class teacher, कि यार वो उनकी क्लास टीचर नहीं थी। अब क्लास टीचर नहीं थी तो क्लास टीचर के साथ बच्चे ज़्यादा अटैच होते हैं तो ज़्यादा समझ पाते हैं, अब क्लास टीचर नहीं थी तो नहीं समझा पाई। Students could not understand the question correctly, कि जब वो पेपर में टीचर ने क्वेश्चन डाला बच्चे उस सवाल को ही समझ नहीं पाए, जिस वजह से नहीं हो पाया उनसे, ठीक है, उनको डिफरेंस नहीं पता चला रेस्पिरेशन में और ब्रीदिंग में, श्वसन में और सांस लेने में अंतर क्या होता है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे दोस्तों, फटाफट से बता दो।
कुछ लोग ए लगा रहे हैं, कुछ लोग बी लगा रहे हैं। फ्रेंड्स जल्दी से जो भी आपको लगता है सही जवाब होगा फटाफट से लगाओ और मुझे बताओ कि इसका करेक्ट आंसर क्वेश्चन का क्या होगा। पेडागॉजी के क्वेश्चंस हैं, पेपर में से ही उठाए हुए क्वेश्चंस हैं और I hope अब हम पेडागॉजी की बहुत सारे टॉपिक्स पढ़ चुके हैं। अब पेडागॉजी आपको ना तो कंफ्यूजिंग लगती होगी और ना मुश्किल लगती होगी, इजीली आपके आंसर्स निकलते होंगे फ्रेंड्स और निकल भी जाएंगे, ठीक है। बस थोड़ा सा फोकस से देखना होता है। अम, जय सिंह जी अगर नहीं दिख रहा, मैंने ये क्वेश्चन आप लोगों को रीड भी करके दिखा दिया, ठीक है, तो I hope सबको क्लियर हो गया होगा, मैं आगे से ध्यान रखूंगी। तो चलो देखते हैं करेक्ट आंसर क्या है। करेक्ट आंसर बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर टू है। शाबाश मेरे सारे फ्रेंड्स को, सबने ऑलमोस्ट सही लगाया है। अब देखो फ्रेंड्स, अगर कोई कॉन्सेप्ट कोई बच्चा नहीं समझ पा रहा, ठीक है, तो इसमें कभी भी बच्चे की गलती नहीं होती, ठीक है। आपको जब भी क्वेश्चन में आए, ठीक है, तो आपने क्या करना है, जहां पर टीचर की गलती है वहां आपने बोलना है यही करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, कि टीचर नहीं समझा पाया बच्चों को। यार ऐसा थोड़ी है कि अगर क्लास में शोर मच रहा है, ठीक है, बहुत ज्यादा नॉइज है, अब नॉइज की वजह से बच्चे चीज समझ नहीं पा रहे, वो तो टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप डिसिप्लिन क्रिएट करो, बच्चों को चुप कराओ, कॉन्सेप्ट को समझाओ, इतना अच्छा पढ़ाओ कि उनका ध्यान इतना आपकी तरफ हो कि वो शोर ही ना मचाएं, ठीक है। फ्रेंड्स जब भी आपको टीचर बनना है, इस तरीके से जाके क्लास को पढ़ाना है ना कि बच्चे आपके, आप जो पढ़ा रहे हो उसमें इतनी ज़्यादा रुचि दिखाएं, इतना ज़्यादा ध्यान दिखाएं कि शोर मचाने का मन ही ना करे, ध्यान उनका इधर उधर भटके ही ना, ठीक है। तो लॉट ऑफ इनडिसिप्लिन तो गलत आंसर था। She could not explain the related concept effectively, बिल्कुल सही बात है फ्रेंड्स। टीचर जो है वो एक अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाई कॉन्सेप्ट को, तभी बच्चों को समझ नहीं आया। देखो उनको रेस्पिरेशन और ब्रीदिंग में डिफरेंस ही नहीं समझ आ पाया, पूरा चैप्टर खत्म हो गया। तो ऑब्वियसली टीचर ने ही अच्छे से समझाया नहीं होगा, अच्छे से पढ़ाया नहीं, तभी बच्चों को समझ नहीं आया। फ्रेंड्स देखो, अब अगर कोई कॉन्सेप्ट किसी बच्चे को नहीं समझ आ रहा तो वो टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। देखो दो टाइप के टीचर आपको मिलेंगे लाइफ में। एक टीचर ऐसा होता है जो कॉन्सेप्ट समझाता है, भैया चार पांच बच्चों को समझ आ गया तो आ गया, बाकियों को नहीं आया उसका कोई लेना देना नहीं है। वो मन में सोच लेता तो नालायक है, इनका तो मोटा दिमाग है, इनको समझ कभी आ ही नहीं सकता, ठीक है। कुछ टीचर्स ऐसे होते हैं। कुछ टीचर्स ऐसे होते हैं जो अपने दिमाग में ये सोचते हैं कि ऐसा कैसे हो गया कि मैंने पढ़ाया और पूरी क्लास को समझ नहीं आया। एक एक बच्चे को समझ आना चाहिए, एक एक बच्चे की डाउट क्लियर होनी चाहिए, एक बच्चे को फर्क पता चलना चाहिए। वो होते हैं सेकंड टाइप के टीचर। आप लोगों को उस टाइप के टीचर बनना है, ठीक है। टीचर ही अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाया मेरे दोस्तों, तभी बच्चों का कंसेप्ट वीक रह गया, क्लियर नहीं हो पाया। तो ये बात ध्यान में रखिएगा। अब she was not their class teacher, यार क्लास टीचर से क्या लेना देना, अब कोई टीचर क्लास टीचर है या नहीं उसका क्या लेना देना, अब टीचर को तो पढ़ाने से अच्छा मतलब होना चाहिए ना, जरूरी थोड़ी है क्लास टीचर होएगी तो ही वो आपको कॉन्सेप्ट समझा पाएगी। The student could not understand the question correctly, ऐसा नहीं है कि स्टूडेंट क्वेश्चन को करेक्टली नहीं समझ पाए, यार पाँच स्टूडेंट नहीं समझ पाए होंगे, दस सम-, समझ नहीं पाए होंगे, मेजॉरिटी मतलब मैक्सिमम क्लास डिफरेंस ही नहीं समझ पा रही, इसका मतलब कमी टीचर में है, टीचर ढंग से नहीं पढ़ा रहा, टीचर ढंग से एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा, ठीक है। तो चलो मेरे दोस्तों सभी को क्लियर है। Thank you so much Sufiya ji, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। अ, तो चलो मेरे दोस्तों गुड, तो आगे देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। ये रहा आपका अगला सवाल, इसका आंसर बताइए। Which one of the following statement on EVS is in accordance with NCF 2005? NCF 2005 के अकॉर्डिंग कौन सी स्टेटमेंट सही है मेरे दोस्तों? EVS to be taught as EVS science and EVS social science in classes first to five. वो ये कहते हैं कि जो EVS है उसको पर्यावरण अध्ययन को कक्षा फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक अलग-अलग पढ़ाया जाए, एक हो जाए सब्जेक्ट EVS साइंस और एक हो जाए सब्जेक्ट EVS सोशल साइंस, ठीक है, सामाजिक विज्ञान हो जाए एक और एक हो जाए EVS साइंस विज्ञान। सेकंड ऑप्शन कहता है EVS to be taught as EVS, EVS science and EVS social science in class 1 and 2 but composite area of studies in class 3 and 4। वो कहते हैं कि ऐसा हो कि EVS को फर्स्ट और सेकंड क्लास में तो EVS साइंस और EVS सोशल साइंस अलग-अलग करके पढ़ाया जाए, बट आगे की क्लास में थर्ड से फिफ्थ की क्लास में उसको कॉम्पोजिट एरिया में एक तरह एक जैसा बना के समग्र बना के पढ़ाया जाए। EVS to be taught as a composite area of study in class 1 to 5। इसमें कह रहे हैं कि फर्स्ट से फिफ्थ क्लास तक EVS को एक ही सब्जेक्ट बनाकर बच्चों को पढ़ाया जाए, ठीक है। अगला EVS to be taught as a composite area to class 1 and 2 but as EVS science and EVS social science to third and uh, uh, third से फिफ्थ। फर्स्ट से सेकंड तक बच्चों को एक EVS पढ़ाई जाए, ठीक है, एकजुट होके इंटीग्रेटेड EVS पढ़ाई जाए, लेकिन जैसे ही थर्ड और फोर्थ क्लास में आए तो वहां पर बच्चों को EVS साइंस और EVS सोशल साइंस के रूप में पढ़ाई जाए। तो जल्दी से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा NCF के अकॉर्डिंग। अ, पुलकित जी, मैंने क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ के बता दिया है फ्रेंड्स, आई होप अब आपको समझ आ गया होगा कि क्या क्वेश्चन कहना चाह रहा है।
Thank you so much Nikki Kumari ji. ठीक है, सब हो ना हो बट जो लोग मेरे साथ जुड़े हैं, हम लोग जो आपस में पढ़ते हैं, ठीक है, वो सब के सब इसी प्रकार पढ़ाने चाहिए बच्चों को, ठीक है। जल्दी से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। वेरी गुड फ्रेंड्स, ऑलमोस्ट सबके करेक्ट आंसर आ रहे हैं। अगर सेशन अच्छा लगे तो फटाफट से मेरे दोस्तों जाके लाइक बटन को प्रेस जरूर कीजिए। और इसका करेक्ट आंसर है मेरे दोस्तों ऑप्शन नंबर थ्री, ठीक है, कि EVS to be taught as a composite area of study in class first to five. Friends जो EVS है, है ना, आपको मैंने पढ़ाया है पहले कि जो EVS है वो साइंस, विज्ञान, सोशल साइंस, सामाजिक विज्ञान और इन्वायरमेंटल स्टडीज, ठीक है, EVE environmental education, ये सारी चीज़ों से मिलकर एक सब्जेक्ट EVS बनाया गया है। हम EVS को कंबाइंड करके, इंटीग्रेट करके, हर एक इन तीनों पार्ट्स को यूज कर कर एक सब्जेक्ट बनाकर हर फर्स्ट से लेकर आपकी जौन सी भी क्लास में EVS होता है फिफ्थ तक EVS को इसी प्रकार पढ़ाया जाता है, एक बनाकर सब्जेक्ट को पढ़ाया जाता है मेरे दोस्तों। ऐसा नहीं है कि आप फर्स्ट से लेकर सेकंड तक EVS साइंस और सोशल साइंस पढ़ा दो और फिर EVS को एकजुट करके पढ़ा दो। EVS एक इंटीग्रेटेड सब्जेक्ट है जो इन्वायरमेंट, किस चीज़ से, सामाजिक विज्ञान, ठीक है, विज्ञान और इन्वायरमेंट एजुकेशन से मिलकर बना है, ठीक है। तो इसको इंटीग्रेटेड वर्ड जहाँ पे भी आए, कॉम्पोजिट एरिया जहाँ पर भी आए, एकजुट होके पढ़ाना जहाँ पर भी आए, वो इसका करेक्ट आंसर होगा। ये बात एनसीएफ 2005 में डिसाइड हुई थी और इसी प्रकार हमारी EVS को पढ़ाया जाता है। आकांक्षा जी कोई बात नहीं, आप फिक्र मत करो, बस ध्यान से ये सुना करो जब मैं क्वेश्चन को बोलती हूँ, ठीक है। बिल्कुल अनीता यादव जी, जो मैं क्वेश्चन करा रही हूँ आपके करेक्ट हो रहे हैं, आप फिक्र मत करो, आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे एग्जाम में, ठीक है। आप टेंशन मत लो मेरे दोस्तों। अ, अगर आपको क्वेश्चन नहीं दिख रहा, पहले तो आप, आप ट्राई करो कि स्क्रीन को बड़ी करके देखो, फिर भी नहीं दिख रहा तो थोड़ा सा फोकस करो कि मैं जो क्या कह रही हूँ उस पर, और टेंशन मत लो, आगे से मैं ध्यान रखूंगी, ठीक है, कि क्वेश्चन आप लोगों को क्लियरली नजर आए, क्योंकि मेरे फ़ोन में अगर मैं फ्रेंड्स दिख रही हूँ तो क्वेश्चन थोड़े बहुत मुझे तो सही दिख रहा है स्क्रीन पर, मैं और ज़्यादा इसको जूम करने की कोशिश करूंगी नेक्स्ट टाइम, ठीक है। I hope मेरे दोस्तों, निकी कुमारी जी देखो ऐसा नहीं सोचना आपके गलत ही हो जा रहे हैं, ठीक है, थोड़ा टाइम लो, अभी गलत हो जाएंगे क्या फर्क पड़ जाएगा, सेशन से सीख कर जाओगे। आपको ये होना चाहिए कि यार अभी गलत हो रहे हैं कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं पॉजिटिव लेती हूँ, इसका मतलब मेरी अभी पेडागॉजी इतनी स्ट्रांग नहीं है, मुझे पेडागॉजी में और मेहनत करने की जरूरत है, और धीरे धीरे आपके इंप्रूवमेंट आप खुद देखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा मेरे दोस्तों, फटाफट से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। Which one of the following is the least appropriate Objective of environmental study least appropriate पूछा है, सबसे कम महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है, कौन सा है पर्यावरण अध्ययन का, ये आपसे पूछा है। To develop awareness of environment issues, की अवेयरनेस फैलाई जाए इन्वायरमेंटल इश्यूज की। To create curiosity about socio culture environment, जो आपकी सोशियो कल्चर इन्वायरमेंट है उनके बारे में क्यूरियोसिटी, सामाजिक और संस्कृति, ठीक है, कल्चरल इन्वायरमेंट के बारे में बताया जाए, ठीक है। अब आपको पता है हमने क्या पढ़ा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। To provide maximum opportunity to the child for acquiring skills of recall and memorisation, बच्चे को मैक्सिमम अपॉर्चुनिटी दी जाए कि बेटा तेरे में रट्टे मारने की, ठीक है, और चीज़ों को रिकॉल करने की, फटाफट रट रटने की, ठीक है, वो स्किल पैदा कर दी जाए। To create cognitive capacity of the children, या चिल्ड्रन में कॉग्निटिव कैपेसिटी को इंक्रीज किया जाए। शाबाश मेरे दोस्तों, वेरी गुड। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है। फ्रेंड्स, जहां पर भी रिकॉल करने की, रट्टे मारने की, मेमोराइजेशन की बात आएगी, वो हमेशा पॉइंट नेगेटिव होगा। ना तो हमारा उद्देश्य है कि हम बच्चों को रैंक करेंगे, यार ये होशियार है, ये नालायक है, ये फर्स्ट नंबर पे, ये थर्ड नंबर पे, ये नहीं होना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात ये है कि कभी ये नहीं होना चाहिए कि आप बच्चों पर फोर्स करें, आप उनमें रट्टे मारने की स्कीम सिखाएं उन्हें, या फिर उन्हें बोलें कि हम स्किल्स डेवलप करें कि आप रट्टे मारो। नहीं, अंडरस्टैंड कंसेप्ट अच्छे से करना है। जहां पर आपको टीचर की गलती दिखती है ऑप्शन में, वो ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, ठीक है, कि टीचर ने अच्छे से नहीं पढ़ाया तभी बच्चों को अच्छे से नहीं आया। ये बातें ध्यान में रखिएगा फ्रेंड्स। तीन चार की पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं, और पेडागॉजी के क्वेश्चंस गलत नहीं होते हैं कभी भी। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा friends, earthworm are considered friend of the farmers. जो अर्थवॉर्म है, केचुए हैं फ्रेंड्स, उनको जो फार्मर्स होते हैं, किसानों के मित्र कहा जाता है। Select from the following correct reasons for the same. इसके पीछे एक सही रीजन क्या है? Earthworm eat the dead leaves and plants and their droppings fertilise the soil. वो कह रहे हैं कि जो डेड लीव्स होती हैं, प्लांट्स होते हैं, अर्थवॉर्म उन्हें खा जाते हैं, और जो भी ड्रॉपिंग्स नीचे गिरती है वो जो सॉइल है उसको उपजाऊ बनाती है, फर्टाइल बनाती है। Earthworm eat weed and save the main crop. Earthworm क्या करता है, खरपतवार को, वीड्स को खा लेता है और मेन क्रॉप्स को, मुख्य फसल की रक्षा करता है। Earthworm softens the soil by digging underneath. Earthworm soil को सॉफ्ट बनाता है अंदर नीथ डिग कर कर, ठीक है, अंदर तक डिग कर कर सॉइल को सॉफ्ट बना देता है earthworm. The tunnel made by the earthworm provide easy passage of air and water into the soil. जो भी छोटे-छोटे, जो जब वो डिग करता है फ्रेंड्स, तो जो भी छोटी-छोटी जगहें, स्पेस बनती हैं, अब उन स्पेस के में से air and water easily soil में चला जाता है। तो जल्दी से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा।
क्या बात है फ्रेंड्स, शाबाश। ऑलमोस्ट 99% सभी ने करेक्ट आंसर लगाया है, बिल्कुल सही मेरे दोस्तों, बी ऑप्शन ही इसका करेक्ट आंसर है। आपके एग्जाम से मैंने क्वेश्चन उठाया है। जो अर्थवॉर्म्स होते हैं ना फ्रेंड्स, केचुए, सबसे पहले तो उनका काम क्या होता है, जो केचुए होते हैं वो सॉइल को सॉफ्ट करते हैं, वो डिग कर देते हैं सॉइल को। जब वो डिग कर देते हैं, छोटा छोटा सुराख बना देते हैं सॉइल को, वो बना देते हैं, ठीक है, तो उस, उस जगह से एयर और वाटर इजीली पास हो जाता है। तो सी और डी ऑप्शन तो अपने आप ही करेक्ट हो जाने थे, तो नीचे के दो ऑप्शन तो ऐसे ही काट दो। सी और डी ऑप्शन सेकंड में था और फर्स्ट में। अब फ्रेंड्स जो अर्थवॉर्म है वो डेड लीव्स एंड प्लांट्स को खाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, और उनकी ड्रॉपिंग सॉइल को उपजाऊ बनाती है, फर्टाइल बनाती है, इसलिए करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर टू है। CTET में आया हुआ क्वेश्चन है जो मैंने आपको यहाँ पर ये प्रैक्टिस कराया है, ठीक है जी। वेरी गुड फ्रेंड्स, जिन भी लोगों के करेक्ट आंसर आ रहे हैं शाबाश, जिनके करेक्ट बाई चांस नहीं आ रहे हैं उनको उदास होने की जरूरत नहीं है मेरे दोस्तों, ठीक है, क्योंकि यार क्या फर्क पड़ता है, यहाँ पर जैसे मर्जी हो, ठीक है, आगे आपके आंसर्स गलत नहीं होने चाहिए, पेपर में गलती नहीं होनी चाहिए। लो friends, who build the Golconda fort, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है। गोलकोंडा किला किसने बनाया, ठीक है, Chalukya dynasty, Kakatiya dynasty, Pallava dynasty या फिर चोला डायनेस्टी, कौन से राजवंश द्वारा गोलकुंडा किला बिल्ट किया गया है? इसका करेक्ट आंसर क्या है मेरे फ्रेंड्स, जल्दी से मुझे बता दें। फ्रेंड्स 80 के आसपास बच्चे जुड़े हैं और लाइक सिर्फ 50 हैं। प्लीज यार जिन्होंने भी सेशन को लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक ठोक दो यार, एक लाइक ठोक दो फ्रेंड्स, लाइक भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो चलें जल्दी से बताएं मेरे फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो चलो शाबाश, who build the Golconda fort? Golconda fort friends Kakatiya dynasty द्वारा बिल्ड किया गया था, ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर है। चलो इसके बारे में थोड़ी सी नॉलेज प्राप्त करते हैं। काकतीय डायनेस्टी ने गोलकोंडा फोर्ट को बिल्ड किया था, ये सवाल आपके एग्जाम में पूछा गया है, याद रखना है। गोलकोंडा फोर्ट को प्रीवियसली मंखल भी कहा जाता था, ठीक है, जो बिल्ड हुआ था राजा ऑफ वरनान वरांगल ने 1143 में। अब ये इतना डीप में आपको याद नहीं रखने की जरूरत कि कौन से राजा ने इसको बिल्ड किया था, आपको जस्ट ये पता होना चाहिए कि गोलकोंडा काकतीय डायनेस्टी द्वारा बिल्ड किया गया था, जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। ये mud on a hill top, जो हिल टॉप है वहां पर बनाया गया है मड से। ये कहाँ लोकेटेड है? हैदराबाद में लोकेटेड है। ये चीज थोड़ी सी ध्यान में रखना, क्या पता इस पॉइंट से क्वेश्चन आ जाए। गोलकोंडा फोर्ट फ्रेंड्स बहुत लार्ज था, इसमें टेम्पल्स थे, मॉस्क थे, ठीक है।
बहुत सारी तोपें और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर प्रेजेंट हैं, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पैलेसेस हैं, हॉल्स हैं, अपार्टमेंट्स हैं, अलग-अलग स्ट्रक्चर्स हैं और बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल और बड़ा फोर्ट है, ठीक है। अब आपको ये फोर्ट जो है वो फोर फोर्ट्स में डिवाइडेड है, ये भी थोड़ी सी बातें आप फोर्ट के बारे में ध्यान रखना, ठीक है। गोलकोंडा फोर्ट है हैदराबाद में, कुछ लोगों ने विजिट भी किया होगा I hope, ठीक है। तो आप इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा मेरे दोस्तों। क्या बात है, वेरी गुड, एक्सीलेंट फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट आ गया सवाल, sloping roof houses are found in. जो फ्रेंड्स स्लोपिंग ढालू छते, ढलान छते वाले घर होते हैं, कहाँ पाए जाते हैं? राजस्थान, असम, श्रीनगर की लद्दाख। जल्दी से बताओ इसका करेक्ट उत्तर क्या होगा दोस्तों, जल्दी बताओ फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होने वाला है। गुड फ्रेंड्स, इसका correct answer option number three Srinagar है। राजस्थान जो है फ्रेंड्स, राजस्थान के घर कैसे होते हैं? राजस्थान एक हॉट डेजर्ट है, गर्म रेगिस्तान है, यहाँ बारिश बहुत कम पड़ती है। घरों की छतें कैसी होती है? थॉर्नी बुशेस, कटीली झाड़ियों की बनी होती है। दीवारों को काव डंग से लीप पोत कर सुंदर बनाया जाता है ताकि इंसेक्ट ना अंदर आ सके। खेजड़ी के पेड़ राजस्थान से हैं। राजस्थान के नेशनल पार्क्स फटाफट से मुझे लिख के बताओ कि कौन से नेशनल पार्क राजस्थान में है। केवलादेव, जल्दी से आप, आप लोग बताओगे फ्रेंड्स, मुझे नहीं, मैं नहीं बताऊंगी। असम की बात करूं फ्रेंड्स तो टी जो है असम से फेमस है, मूगा सिल्क असम से फेमस है, असमी बोडो असम की लैंग्वेज है। असम के नेशनल पार्क्स कौन से हैं ये भी आपको मुझे फटाफट से बताना है। जो असम राज्य है फ्रेंड्स, इसमें बारिश बहुत ज़्यादा होती है तो घर दस से बारह फीट ऊंचाई पर बनाए जाते हैं ताकि बारिश से खराब ना हो सके। लद्दाख की बात करूं मैं तो लद्दाख का Hemis national park friends Ladakh से है, ठीक है। लद्दाख से पश्मीना शॉल फेमस है जो छह स्वेटर जितनी गर्म होती है, ढाई सौ घंटे इसको बनाने के लिए लगते हैं। लद्दाख के दो मंजिला घर होते हैं, डबल स्टोरी घर, जहाँ नीचे की मंजिल में कोई भी खिड़की नहीं होती, ज़रूरतमंद सामान नीचे की मंजिल में होता है, लोग ऊपर की मंजिल में रहते हैं। इनकी ट्राइब है चंगपा और ये अपने टेंट को रेबो कहते हैं। तो क्या बात है। असम के नेशनल पार्क दिब्रू, दिब्रू साइखोवा, मानस और ओरांग नामेरी, काजीरंगा, आसिफ कमल जी वो रह गया, कोमल थांगे वेरी गुड, खुशी शाबाश, वेरी गुड फ्रेंड्स, आप सभी लोगों ने करेक्ट बनाए हैं नेशनल पार्क्स, गुड। तो ये थे हमारी क्वेश्चन। अब श्रीनगर आंसर आया तो फ्रेंड्स श्रीनगर से मुझे एक चीज और याद आई, हाउसेस श्रीनगर में कैसे होते हैं फ्रेंड्स। जो श्रीनगर है उसमें अगर हम ओल्ड हाउसेस की बात करें, ठीक है, तो उसमें ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल, अ, क्रेविंग्स होती हैं हाउसेस में, कार्विंग्स होती हैं हाउसेज में, वुड की सीलिंग्स होती हैं, डोर्स एंड, uh, विंडोज बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल होते हैं, इन्हें मेहराब कहा जाता है। डिज़ाइनदार जो होती हैं आपकी खिड़कियां हो गई, विंडोज हो गए, इन्हें मेहराब कहा जाता है। एक स्पेशल विंडो होती है फ्रेंड्स जो वुड की बनी होती है जिसे डब कहते हैं, जो कि ओल्ड हाउसेज ऑफ श्रीनगर में पाई जाती है। ये मैंने आपको इमेज लगा दी है फ्रेंड्स, देखो ये घर से कितना बाहर को निकलकर खिड़की है, ठीक है, आपको ये ध्यान रखना है डब और मेहराब क्या होता है। ब्यूटीफुल जो डिजाइन होंगे सीलिंग्स पर, खिड़कियों पर, ठीक है, उन्हें हम मेहराब कहेंगे। और जो ब्यूटीफुल विंडोज होंगी इस प्रकार की जो बाहर को निकलती हैं घर से, उन्हें डब कहा जाता है। ये श्रीनगर से हैं। श्रीनगर की जो छतें हैं वो ढालू छतें होती हैं क्योंकि बारिश और स्नोफॉल बहुत ज़्यादा पड़ती है, ताकि छतों पर कलेक्ट ना हो सके, इसीलिए इनकी ढाली छतें होती हैं। क्या बात है Nikki Kumari ji, very good. National parks भी फ्रेंड्स आप साथ साथ लिखते चल रहे हैं, मजा आ गया है, एक्सीलेंट सभी को। Next question, the element essential for synthesis of protein in plants is called. जो प्लांट्स में फ्रेंड्स प्रोटीन बनता है उसके लिए कौन सा एलिमेंट जरूरी है? कॉपर, मैग्नीशियम, नाइट्रोजन या आयरन? क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? जल्दी से बता दो, बहुत इजी है फ्रेंड्स, ठीक है। ठीक है पुलकित जी, हाउसेज वाला टॉपिक दोबारा कर लेंगे, ठीक है, आप टेंशन मत लो। Thank you विकास जी। जल्दी से बताओ मेरे दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Element essential for synthesis of protein in plants, protein की सिंथेसिस जो होती है प्लांट्स में उसके लिए कौन सा एलिमेंट जरूरी होता है? फ्रेंड्स इसका correct answer option number two nitrogen है। नाइट्रोजन जरूरी होता है। आपने सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में वो नहीं पढ़ा कि जो लेग्यूम्स होती हैं उसकी रूट्स में, Uh, शायद साइंस में पढ़ाया मैंने फ्रेंड, जो लेग्यूमिनस प्लांट्स होते हैं उनकी रूट्स में राइजोबियम होता है, जो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन होता है वो डायरेक्टली प्लांट उसको नहीं एब्जॉर्ब कर सकते, अवशोषित नहीं कर सकते, इसलिए उस नाइट्रोजन को सॉल्वेबल बनाने के लिए, घुलनशील बनाने के लिए राइजोबियम जो बैक्टीरिया है वो रूट्स में प्रेजेंट होता है, जो कि वो नाइट्रोजन जिस जिससे प्लांट्स एब्जॉर्ब कर लेते हैं। नाइट्रोजन की वजह से ही प्रोटीन की सिंथेसिस होती है दोस्तों प्लांट्स में, ये ध्यान रखना, इसका option number two correct answer है, ठीक है, ये बात मेरे सभी फ्रेंड्स याद रखिएगा, ठीक है। I hope मेरे दोस्तों ये आपको अब समझ आ गया होगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, which of the following birds birds do not build a nest of its own.
ऐसी कौन सी बर्ड है जो अपना नेस्ट नहीं बनाती? ये असम टेट का क्वेश्चन था फ्रेंड्स, पिछला क्वेश्चन भी असम टेट से उठाया था, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन असम टेट का है। Which of the following birds do not build a nest of its own? CTET में भी यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं जो बर्ड के हाउसेस से रिलेटेड हैं। जल्दी से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। हाँ जी गुंजन जी, क्लास डेली होती है ट्यूसडे से लेकर सैटरडे छः बजे। साइंस की, EVS की, EVS पेडागॉजी, साइंस पेडागॉजी, ये सारा कुछ मैं पढ़ाती हूँ, ठीक है। तो आपको जब भी जुड़ना हो आप क्लास में आ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, ये जल्दी से बताओ इसका करेक्ट आंसर मेरे दोस्तों क्या होगा। क्या बात है, वेरी गुड, ये सभी ने करेक्ट लगाया है ऑलमोस्ट, शाबाश। इसका correct answer friends option number two है, कोयल, ठीक है। तो चलो डिस्कस करते हैं। अब बर्ड्स की बात की तो मैंने सोचा सारी बर्ड्स को रिवाइज कर लेते हैं, नहीं तो बाकी की बर्ड्स बुरा मान जाएगी। सबसे पहली बात तो फ्रेंड्स ध्यान में रखना है, birds have fixed eye position. जो आई पोजीशन है बर्ड की फिक्स्ड होती है, तभी वो अपनी नेक को डिफरेंट डायरेक्शन में मूव करते हैं। एक आई यहाँ है, एक आंख दूसरी तरफ है, तो अलग अलग दिशा में देखने के लिए अपनी गर्दन को मूव करते हैं। ये बात आपने ध्यान में रखनी है, क्वेश्चन आ जाता है। अगला सवाल जो पेपर में आता है, अमंग ऑल द बर्ड्स जो आउल होता है फ्रेंड्स वो अपनी गर्दन को मैक्सिमम घुमा सकता है अप टू 360 डिग्री। आपको ये चीज भी ध्यान में रखनी है, ठीक है। मैना जो है वो अपनी नेक को back and forth with a jerk move कर सकती है फ्रेंड्स। एक झटके से मैना जो है अपनी गर्दन को आगे पीछे हिलाती है। ये सवाल भी आपके एग्जाम में बहुत बारी पूछा जाता है। क्रो जो है वो अपना नेस्ट बनाता है फ्रेंड्स वायर से, वुड, ग्रास और ट्विग से, ठीक है। और हाई बनाते हैं, बहुत ऊंचाई में ये लोग अपना घोंसला बनाते हैं। कोयल और कुकू अपना खुद का घोंसला कभी नहीं बनाती। ये क्या करती हैं, क्रो के घोंसले में अपने अंडे दे देती हैं। अब कौआ इनके अंडों को अपना अंडा समझ के इनके अंडे के सफूटन होने में, हैच होने में मदद करते हैं और इनके अंडों को हैच कर देते हैं अपने अंडों के साथ। कोयल बहुत चला के अपना अंडा देती है क्रो के घोंसले में और वहां से निकल लेती है। डव मेक इट्स नेस्ट, जो फाख्ता है फ्रेंड्स, डव है वो थॉर्न्स ऑफ कैक्टस प्लांट और मेहंदी हेजेस में अपनी जो है वो घोंसला बनाता है। स्पैरो जो है friends can be found in around our houses. जो स्पैरो है वो हमारे हाउसेज में आर पार बहुत बारी आपने देखी होगी इधर उधर घूमती हुई, वो कहीं पर भी नेस्ट बना देती हैं, घोंसला बना देती हैं, कबर्ड पे बना देती हैं, मिरर के बिहाइंड बना देती हैं, ठीक है। तो ये आपने देखा होगा। पिजन भी अपना नेस्ट इसी प्रकार बनाती हैं मेरे दोस्तों। जो कबूतर है वो भी अपना नेस्ट इसी प्रकार बनाते हैं। अगर मैं बारबेट और कॉपरस्मिथ की बात करूं तो ये क्या करती हैं, होल बनाती हैं ट्री ट्रंक में। इस प्रकार जो पेड़ का तना है इसमें होल बनाती हैं, यहाँ पर अपनी नेस्ट ये लोग बनाती हैं। बसंत गौरी। टेलर बर्ड फ्रेंड्स, दर्जन चिड़िया, नाम से ही पता चलता है ये क्या करती हैं, दो पत्ते लेती हैं, उन दोनों पत्तों को आपस में सी देती हैं, उसमें अपने अंडे देती हैं इस प्रकार, ठीक है। दो पत्तों को सी डाला और अंदर अंडे दे दिए। तो टेलर बर्ड जो दर्जिन है चिड़िया, वो इस प्रकार अपना नेस्ट बनाती हैं। एक क्वेश्चन था कोयल के रिलेटेड, मैंने आपको सारी बर्ड्स को, सारी बर्ड्स के घर कैसे होते हैं मेरे दोस्तों, फिर से रिवाइज करा दिए ताकि आपको भूले नहीं और दोबारा सारी चीजें रिवाइज होती चलें, ठीक है। अब सनबर्ड जो होता है फ्रेंड्स, सनबर्ड शक्करखोरा कहते हैं इसको, ये अपना नेस्ट कैसे बनाता है? ये इनका जो नेस्ट होता है वो एक ब्रांच से, किसी भी ट्री या पेड़ की ब्रांच, बुश की ब्रांच से ऐसे लटकती हुई नेस्ट ये लोग बनाते हैं, ठीक है। जो हेयर, ग्रास, थिन ट्विग्स हो गई, ड्राई पत्तियां हो गई, कॉटन हो गई, वूल हो गई, इन सबसे ये अपनी नेस्ट को बिल्ड करते हैं। नेक्स्ट एरा सवाल, which is not a natural disaster. Friends इनमें से ऐसा कौन सा है जो प्राकृतिक आपदा नहीं है? अर्थक्वेक, भूकंप, शॉर्ट सर्किट, ठीक है, शॉर्ट सर्किट से आग लगना, सुनामी या फिर साइक्लोन, चक्रवात। जल्दी से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। ये क्वेश्चन आपके UPTET से, असम टेट से लिया हुआ है। सेम ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछते हैं, ठीक है। जल्दी से बताओ फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। अ, सीमा श्रीवास्तव जी आप पूछ रहे हो friction depend on which factors. जो फ्रिक्शन है वो डिपेंड करता है रफनेस ऑफ द सरफेस पे। जितना ज्यादा सरफेस रफ होगा उतनी ज्यादा फ्रिक्शन, घर्षण ज्यादा होगी, ठीक है। जितना सरफेस स्मूथ होगा उतनी घर्षण कम होगी। बिल्कुल करेक्ट फ्रेंड्स, इसका सही आंसर शॉर्ट सर्किट फायर ही है। जो शॉर्ट सर्किट फायर है फ्रेंड्स वो नेचुरल डिजास्टर नहीं है। अब चलो यहाँ पे अर्थ की सुनामी और साइक्लोन की बात हुई तो मैंने सोचा थोड़ा डीप में इनके बारे में हमें पता होना चाहिए, कभी कोई और क्वेश्चन आ जाता है। अर्थक्वेक भूकंप के केस में क्या होता है फ्रेंड्स, ये एक नेचुरल डिजास्टर, प्राकृतिक आपदा है, ठीक है। ये यूजुअली कॉज होते हैं जो अंडरग्राउंड रॉक है, आपके भूमिगत चट्टान है जो वो सडनली ब्रेक हो जाते हैं, ठीक है। उस वजह से हमें जो अर्थक्वेक है वो होता है और हम अर्थक्वेक को फील करते हैं। सडनली क्या होता है कि रिलीज होती है फ्रेंड्स एनर्जी की, एनर्जी रिलीज हुई क्योंकि अंडरग्राउंड भूमिगत चट्टान टूटे, एनर्जी रिलीज हुई जिस वजह से सिस्मिक वेव्स जो है वो पैदा हो जाती है, भूकंपी तरंगे पैदा हो जाती हैं और जमीन हिलने लग जाती है। ये देखो इस प्रकार एक वेव, एक लहर पैदा होती है भूकंपी और जमीन इस प्रकार हिलने लग जाती है। I hope इन दोनों एनिमेशन से आपको चीजें समझ आ रही होंगी। दो प्लेट्स होती है फ्रेंड्स, वो रब करने लग जाती है एक दूसरे पे और अर्थक्वेक जो है वो अकर हो जाता है।
अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है फ्रेंड्स, एक होता है फोकस, ठीक है, जिसको उद्गम केंद्र कहते हैं, ठीक है, ये वो पॉइंट है जहां से अर्थक्वेक ओरिजिनेट होता है, आपको ये बात ध्यान में रखनी है। ये है फोकस, यहां से अर्थक्वेक उत्पन्न हुआ, ओरिजिनेट हुआ, ठीक है। और एक होता है एपिसेंटर, ठीक है, जिसको अधिकेंद्र कहते हैं, जो ठीक फोकस के ऊपर होता है, यहाँ अर्थक्वेक मैक्सिमम महसूस होता है हम लोगों को, ठीक है। मान लो कि दिल्ली के किसी पॉइंट में, ठीक है, दिल्ली के कोई भी जगह लगा लो सपोज, ठीक है, वहां पर नीचे फोकस बना, फोकस पॉइंट के एकदम ऊपर एपिसेंटर होगा, अधिकेंद्र होगा, वहां पर सबसे ज्यादा अर्थक्वेक का प्रभाव देखने को मिलेगा। जैसे जैसे आगे बढ़ते रहते हैं वैसे वैसे अर्थक्वेक का प्रभाव कम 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 होता रहता है। अब इंपॉर्टेंट सवाल जो सबके क्वेश्चन में आता है, earthquake is measured in Richter scale, ध्यान में रखना डॉक्टर चार्ल्स रिक्टर ने 1930 में एक रिक्टर स्केल बनाया था जिससे अर्थक्वेक को मापा जाता है, भूकंप को मापा जाता है। ये बात आपको ध्यान में रखनी मेरे दोस्तों, एग्जाम में बड़ी बारी पेपर क्वेश्चन में आता है। अर्थक्वेक मेजर्ड बाय मशीन, जिसको क्या कहते हैं, सिस्मोग्राफ कहते हैं, ये भी याद रखना, ठीक है। भूकंप को सिस्मोग्राफ नाम की एक मशीन से नापा जाता है, ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, अब अर्थक्वेक यार कितना ज्यादा डेंजरस है, है ना, वो कैसे पता चलेगा? यहाँ पे आप इमेज देख सकते हैं, देखो इस प्रकार से अर्थ टूटी और ये गाड़ी अंदर चले गई। फ्रेंड्स अर्थक्वेक बहुत ज्यादा डेंजरस हो सकते हैं। जैसे ज-, जो फोकस पॉइंट से ऊपर की जगह है एपिसेंटर, एपिसेंटर से जितनी आप दूर दूर जाते रहोगे अर्थक्वेक का प्रभाव कम होता जाएगा। सबसे ज्यादा कहाँ होगा प्रभाव? एपिसेंटर पे। अब कैसे कह सकते हैं कि यार अर्थक्वेक बहुत ज्यादा डेंजरस है, मान लो, ठीक है, जब भी रिक्टर स्केल पर अर्थक्वेक की वैल्यू 6 से हायर आए मैग्नीट्यूड, तो इसका मतलब आपने समझ लेना है कि अर्थक्वेक बहुत ज्यादा हानिकारक, डेंजरस है। अब ये छह वर्ड मेरे दोस्तों EVS के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि EVS में 6 थीम्स है। पश्मीना शॉल 6 स्वेटर जितनी गर्म होती है, 250 घंटे उसको बनाने में लगते हैं, ठीक है। सुनीता विलियम्स ने 6 मंथ से अधिक स्पेस में गुजारा था। Moon, uh, weight of an object on moon upon weight of an object on earth one upon six के बराबर होता है, ठीक है। और जो टाइगर बाघ होता है फ्रेंड्स, उसकी आईसाइट 6 गुना ज्यादा होती है ह्यूमन से रात के समय में। और जो अर्थक्वेक है अगर उसका मैग्नीट्यूड 6 हो, 6 से ज्यादा हो रिक्टर स्केल पे, तो वो बहुत ज्यादा डेंजरस होता है। ये थे हमारे 6 से सारे लिंक जो कि इंपॉर्टेंट हैं मेरे दोस्तों, ठीक है। आ जाओ अब नेक्स्ट मेरे दोस्तों सुनामी के बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है, ठीक है। तो सुनामी के बारे में डिस्कस करेंगे मेरे फ्रेंड्स। जो सुनामी है वो सीरीज ऑफ वेव है जो वाटर में होती है, जिस वजह से बहुत ज़्यादा वॉल्यूम ऑफ वाटर डिस्प्लेस हो जाता है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो इस प्रकार होती है सुनामी। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा हाई मात्रा में डिस्ट्रक्शन सुनामी करती है। अर्थक्वेक भूकंप हो गए, वॉल्केनिक इरप्शन ज्वालामुखी हो गए, ज्वालामुखी विस्फोट हो गए, और अंडर वाटर एक्सप्लोजन्स हो गई, ठीक है, जिस वजह से जो सुनामी है वो पैदा हो जाती है। ये बात आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट जनरली जो सुनामी है अराइजेज एट पैसिफिक ओशन, जो आपका प्रशांत महासागर है फ्रेंड्स, वहां पैदा होती है सुनामी। अलास्का, जापान, फिलीपींस और जो साउथ ईस्ट एशिया, इंडोनेशिया और मलेशिया, ये सारी जगह इंक्लूडेड है जहां बहुत ज्यादा मात्रा में सुनामी देखी जाती है। अब सुनामी जो है अकर हुई थी म्यांमार, श्रीलंका में और other coast of India in Indian Ocean में भी। ये जस्ट एक नॉलेज है जो आपको प्रोवाइड कर, करी जा रही है कि कहाँ कहाँ सुनामीज होती हैं, कहाँ कहाँ सुनामीज हुई हैं। 26 दिसंबर फ्रेंड्स 2004 में एक 9.1 9.1 आप समझ सकते हो अर्थक्वेक का एपिसेंटर बना था, ठीक है, आप सभी को पता है 9.1। मैंने क्या कहा था, 6 से जो ज्यादा होंगे हानिकारक होंगे, तो 9.1 बहुत ज्यादा है 6 से, ठीक है। तो 9.1 अर्थक्वेक था जिसका एपिसेंटर इंडोनेशिया में था, सुमात्रा कोस्ट में रिकॉर्ड किया था और वहां पर मोस्ट पावरफुल सुनामी आई थी ये हम हिस्ट्री की। आपको ये सुनामी के बारे में ध्यान रखना है। कभी आपको जीके जनरल नॉलेज जो स्टैटिक जीके है उससे हो सकता है कभी ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए, तो ये बात ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्तों। नेक्स्ट हम साइक्लोन्स की बात करेंगे मेरे दोस्तों कि साइक्लोन्स क्या होता है, ठीक है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं कि साइक्लोन्स क्या होता है। साइक्लोन्स जो होते हैं friends, large scale mass area जो रोटेट होता है अराउंड एक स्ट्रॉन्ग सेंटर के, उसे साइक्लोन कहते हैं। आप ये देख रहे हो बहुत ज्यादा मास है, ठीक है, अब एक सेंटर के, ये एक सेंटर है, ठीक है, इसके आर पार ये इस तरह से रोटेट हो रहा है। अब जो ये सेंटर है इसमें लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, आपको ये बात ध्यान रखनी है, यहाँ पर कम वायुमंडलीय दबाव होगा सेंटर में। 30 degree north and 30 degree south जो रीजन है वो साइक्लोन के लिए है। ये है 30 डिग्री नॉर्थ और 30 डिग्री साउथ इक्वेटर से ये रीजन है, यहाँ पर साइक्लोन्स जो है ये बहुत ज्यादा मात्रा में मेरे दोस्तों देखे जाते हैं, चक्रवात देखे जाते हैं। साइक्लोन जो फ्रेंड्स फुली मैच्योर साइक्लोन होता है उसका जो सेंटर होता है, मतलब उसकी जो आंख होती है, अब इसको साइक्लोन की आंख कहते हैं, हरिकेन की आंख, ठीक है। ये जो साइक्लोन की आंख है ये शांत होती है, जो फुली डेवलप साइक्लोन होता है। जो आई वाला एरिया होता है यहाँ पर एयर का प्रेशर बहुत लो होता है, आर पर एयर का प्रेशर बहुत ज्यादा होता है जब वो चक्रवात घूमता है, ठीक है। Generally no clouds in the eye and the wind is calm. जो सेंटर है ना तो उसमें क्लाउड्स होते हैं, विंड भी वहां पर बहुत शांत होती है। इस प्रकार होता है साइक्लोन। ये भी बहुत ज्यादा मात्रा में डिस्ट्रक्शन करता है, ये भी एक नेचुरल डिजास्टर, प्राकृतिक आपदा है। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है फ्रेंड्स, इससे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछते हैं। साइक्लोन्स के डिफरेंट डिफरेंट नेम्स है फ्रेंड्स। अगर अराउंड द वर्ल्ड की बात करोगे आप तो साइक्लोन्स के बड़े अलग अलग नाम है। हरिकेन इसको अटलांटिक ओशन और नॉर्थ ईस्टर्न पैसिफिक ओशन में इसको हरिकेन कहते हैं। टाइफून इसको कहते हैं, साउथ ईस्ट एशिया वाले रीजन में इसको टाइफून के नाम से जाना जाता है। साइक्लोन इसको इंडियन ओशन के आसपास जो भी है वहां पर इसे साइक्लोन कहा जाता है, यहाँ साइक्लोन कहते हैं।
इस एरिया में फ्रेंड्स इसे हरिकेन कहते हैं, ठीक है, टाइफून कहते हैं इस एरिया में। तो आपको ये थोड़ा सा ध्यान रखना है कि भैया अगर कोई पूछे साउथ ईस्ट एशिया वाले रीजन में साइक्लोन को क्या कहते हैं, तो आपको पता होना चाहिए इसको टाइफून कहा जाता है। ये वाली स्लाइड पे थोड़ा फोकस कर लेना मेरे दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब नेशनल पार्क फायर है फ्रेंड्स, हमारी रैपिड फायर है, रिवीजन है। और थैंक यू सो मच मेरे दोस्तों, आज 111 बच्चे, आप 100 बच्चे लाइव आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों ने मेरा टारगेट पूरा किया 100 बच्चे लाइव करने का। प्लीज़ मेरे दोस्तों इसी प्रकार लाइव आते रहो, लाइव बनते रहो, सेशन में पढ़ते रहो। बहुत कुछ अच्छा एक्साइटिंग मैं पढ़ाऊंगी, ज़्यादा पढ़ाऊंगी, अच्छे से पढ़ाऊंगी, एक्सप्लेन करूंगी ताकि आपके एग्जाम में बहुत हेल्पफुल हो। याद भी मैं कराऊंगी और बुक खोल के रिवाइज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये मेरा वादा है आपसे, ठीक है। तो नेशनल पार्क फायर में मेरे दोस्तों हो जाए, आप फटाफट से अब नेशनल पार्क्स को याद करें मेरे दोस्तों, जल्दी से रिवाइज करें, लिखें और मुझे बताएं कि कौन से कौन से नेशनल पार्क्स आपको याद आते हैं। असम से शुरू हो जाओ, एक फ्लो में फ्रेंड्स मैं आपको रिवाइज कराऊंगी फुल स्पीड। अगर आपका लिखने का मन नहीं है तब भी कोई चक्कर नहीं है, बस सुन लो, अगर सुनोगे तब भी आपको याद हो जाएगा। शाबाश मेरे दोस्तों, आ जाओ, हो जाते हैं शुरू। सबसे पहले है असम। असम में है दिब्रू साइकोवा, काजीरंगा, मानस, नामेरी और ओरांग। मैं पढ़ा चुकी हूँ नेशनल पार्क के सेशन में मेरे दोस्तों, रिवाइज कर रहे हैं ताकि हमें याद हो जाए। काजीरंगा से जो इंडियन राइनोसोरस हैं, काजीरंगा से, काजीरंगा में इन्हें प्रोटेक्ट किया जाता है। बहुत बारी आपके एग्जाम में क्वेश्चन काजीरंगा से आया गया है। ओरांग को राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क भी कहते हैं। असम से टी फेमस है, ठीक है। असम की बिहू असम का डांस फेस्टिवल है। बोडो असमी असम की लैंग्वेजेस हैं। असम के घर कैसे होते हैं आपको पता है। और टी असम से फेमस है। मूगा सिल्क असम से फेमस है। आपको इसी प्रकार एक साथ सारी चीजों को लेकर चलना है। जब भी अब असम की बात आए, मैप में असम कहाँ है वो सोचो, नेशनल पार्क लिखो, दिब्रू साइकोवा, काजीरंगा, मानस, नामेरी ओरांग, इस प्रकार याद हो जाएंगे। नेक्स्ट मिजोरम, चिराव डांस मिजोरम से फेमस है। झूम खेती करने के बाद लोग चिराव डांस करके सेलिब्रेट करते हैं मिजोरम के। नेशनल पार्क है मुरलंग और फांगपुई मेरे दोस्तों। राजस्थान की बात करूं तो फ्रेंड्स राजस्थान से Keoladeo national park, Sariska tiger reserve, Ranthambore national park, desert national park और दर्राहा नेशनल पार्क राजस्थान के नेशनल पार्क हैं। राजस्थान से खेजड़ी के पेड़ बहुत ज्यादा फेमस हैं। राजस्थान के घर कैसे होते हैं आप सभी को पता है। मैप में राजस्थान कहाँ है ये भी आपको पता होना चाहिए। मध्य प्रदेश से पिथौरा पेंटिंग्स फेवरेट है, फेमस है। अगर तेजी से बोलूं बांधवगढ़, कान्हा, माधव, पन्ना, पेन, सतपुड़ा, वन विहार, फॉसल, कूनो, ये मध्य प्रदेश के नेशनल पार्क्स हैं। इसी प्रकार बार बार बोलकर, बार बार रिवाइज कर कर आपको भी याद हो जाएंगे। अगर आंध्र प्रदेश की बात करूं, कर्णम महालेश्वरी आंध्र प्रदेश से है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का डांस फॉर्म है। कर्णम महालेश्वरी वन थर्टी केजीज तक का वेट उठा लेती हैं। 29 मेडल जीते थे उन्होंने इंटरनेशनल इवेंट में मेरे दोस्तों। पोचमपल्ली और कलमकारी साड़ीज आंध्र प्रदेश राज्य से हैं। कोई और आंध्र प्रदेश से राज्य से कोई और फैक्ट आपको याद है तो मुझे बताएं। नेशनल पार्क है पापीकोंडा, श्री वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क। तेलंगाना से कासु ब्रह्मानंद रेड्डी, महावीर हरीना वनस्थली, महावीर हरीना वनस्थली से डियर प्रोटेक्ट किए जाते हैं फ्रेंड्स। यहाँ मृगवानी नेशनल पार्क और अमराबाद टाइगर रिजर्व बड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बारी क्वेश्चन आया है। केरला की बात करूंगी फ्रेंड्स, जो जो बॉइल्ड टेपियोका है केरला राज्य से फेमस है, जहां पर भी शोला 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 आए केरला है। अन्नामुदी शोला, मत्थिकेतन शोला, पंपादुम शोला, इराविकुलम पेरियर और साइलेंट वैली ये केरला के नेशनल पार्क हैं। मलाई तमिलनाडु से याद रखना है, शोला केरला से याद रखना है। नेक्स्ट बिहार, बिहार से फ्रेंड्स मेरे दोस्तों आपकी मधुबनी पेंटिंग्स फेमस हैं। बी कीपिंग बिहार से फेमस है जो अक्टूबर से दिसंबर के मंथ में की जाती है। लिट्टी चोखा बिहार से फेमस है। लीची बिहार का फेमस फ्रूट है और वाल्मीकि नेशनल पार्क बिहार राज्य से फेमस है। वाल्मीकि नेशनल पार्क इंडिया और नेपाल के बॉर्डर पर प्रेजेंट होता है, ये पता होना चाहिए आपको, स्टैटिक जीके में पूछ सकते हैं। जम्मू कश्मीर से Salim Ali national park, Salim Ali bird sanctuary मेरे दोस्तों गोवा में है, कंफ्यूज मत होना। Salim Ali national park, Dachigam national park, Kazinag और किश्तवाड़ नेशनल पार्क जम्मू कश्मीर के नेशनल पार्क हैं। कश्मीर से कावा टी फेमस है, बहुत क्वेश्चन आते हैं मेरे दोस्तों, कावा टी याद रखना। नेक्स्ट लद्दाख की बात करूं, हेमिस नेशनल पार्क लद्दाख से फेमस है। चंगपा लद्दाख की ट्राइब है, रेबो लद्दाख के टेंट है, लद्दाख के घर कैसे होते हैं आपको पता है। पश्मीना शॉल लद्दाख से है जो छह से अठारह जितनी गर्म है, ढाई सौ घंटे बनाने में लगते हैं। हिमाचल प्रदेश से great Himalayan national park, Pin valley, Indra Kila, Kheer Ganga, Simbarwala national park Himachal Pradesh से हैं। महाराष्ट्र की बात करूं मेरे फ्रेंड्स, लवनी महाराष्ट्र का डांस फॉर्म है, याद रखिएगा, ठीक है। वर्ली ट्राइब और वर्ली पेंटिंग्स महाराष्ट्र से। चंदोली, गुगामल, नवेगांव और टेडोबा नेशनल पार्क महाराष्ट्र के नेशनल पार्क है। गुजरात से अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स तो पटोला साड़ीज आपकी गुजरात से थी, हमने पढ़ी हैं। ढोकला विद चटनी, लेमन राइस हमारे को गुजरात राज्य से फेमस है, आपको पता है। Gir forest national park, black buck national park, marine national park और वांसदा नेशनल पार्क, ये सारे नेशनल पार्क गुजरात के हैं। उत्तराखंड की बात करेंगे, जिन Jim Corbett national park Uttarakhand से फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है। Jim Corbett national park India का सबसे पुराना और पहला नेशनल पार्क है, ध्यान में रखना। गंगोत्री, गोविंद पशु विहार, नंदा देवी, राजाजी नेशनल पार्क और valley of flowers national park. UPTET में बहुत बारी पूछते हैं कि valley of flower national park कहाँ पर है, उत्तराखंड राज्य में प्रेजेंट है। वेस्ट बंगाल की बात करूं तो गोरुमारा नेशनल पार्क, सुंदरबन, जलदापरी, नेओरा, सिंग, सिंगाकिला और बक्सा टाइगर रिजर्व वेस्ट बंगाल से है। छत्तीसगढ़ के Kangar Ghati national park, Indravati national park और गुरु घासीदास नेशनल पार्क छत्तीसगढ़ से फ्रेंड्स। धीरे धीरे सारे याद हो जाएंगे, आप लोग टेंशन मत लो, जितने याद होते हैं उतना पेशेंटली उन्हें उतनों को याद करो। तमिलनाडु की बात करूंगी फ्रेंड्स तो प्लीज जितना हो सके पहला तो सेशन को लाइक कर दो यार, लाइव आओ जितना हो सके मेरे दोस्तों, सेशन लाइक करो, लाइव आओ, शेयर करो जितना हो सकता है अपने फ्रेंड्स में प्लीज। तमिलनाडु की बात करूँ, Guindy national park, gulf of Mannar, Marine national park, Annamalai. देखो फ्रेंड्स, अब शोला याद करना था केरला से, तमिलनाडु से आपने मलाई याद करना है, बाई चांस ये क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। मुदुमलाई नेशनल पार्क कहाँ से है? तमिलनाडु को टिक कर देना, मलाई तमिलनाडु है। अन्नामल अन्नामलाई नेशनल पार्क, मुदुमलाई, ठीक है, मुकुर्थी और पलानी हिल्स नेशनल पार्क, ये सारे नेशनल पार्क तमिलनाडु के नेशनल पार्क्स हैं। फ्रेंड्स मैंने आपको नेशनल पार्क्स पढ़ाए, नेशनल पार्क्स याद कराए, ठीक है। वेरी गुड मेरे दोस्तों, बहुत बढ़िया है। ऑलमोस्ट सभी को याद भी हो रहे होंगे, याद आ भी रहे होंगे दोस्तों। जितना हो सके, ठीक है, जितना हो सके प्लीज सेशन को शेयर करो, एक लाइक ठोक दो मेरे दोस्तों अगर आपको अच्छा लग रहा है, चीजें याद हो रही हैं, ठीक है। और फटाफट से मुझे मॉक टेस्ट के मार्क्स बताओ, कितने कितने आपके मार्क्स आए, कि मैं देखूं कि कितनी प्रोग्रेस है अभी और कितनी इनपुट हम लोगों को डालने की जरूरत है। वेरी गुड हबीबा जी, शाबाश, ठीक है, बहुत बहुत बढ़िया। Mamta ji, Telegram ID CTET EduTap, EduTap CTET KVS के नाम से है। टेलीग्राम के चैनल को दोस्तों ज्वाइन करो, क्योंकि जो भी सेशन में पढ़ाया जाता है टेलीग्राम पर उसकी पीडीएफ जो है वो पोस्ट की जाती है, तो आपको टेलीग्राम पर जरूर जरूर आना है। शाबाश फ्रेंड्स, वेरी गुड, ठीक है। तो शाबाश मेरे दोस्तों, वेरी गुड। कोई बात नहीं फ्रेंड्स, एक आधा अगर आंसर गलत हो भी गया तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट। तो चलो मेरे दोस्तों चलते हैं। Thank you so much, thanks for watching. कल साइंस के सेशन में जुड़ेगा, सिंपल मशीन पार्ट टू पढ़ेंगे, ठीक है, और उसके बाद बहुत सारे मॉक टेस्ट और रिवीजन क्वेश्चंस प्रैक्टिस होंगे। तो चलो मिलते हैं कल के सेशन में। Do catch, do come live at six P M on EduTap teaching Pariksha friends. कल मिलते हैं। टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन करो मेरे दोस्तों, पीडीएफ मिल रही है वो भी फ्री में, यार उसको तो ले ही लो ना, डाउनलोड कर लो, आपके पास एक नोट्स जो हैं वो तैयार हो जाएंगे। अ, देखो ममता जी, मैं अपनी आईडी नहीं बता सकती, ठीक है, आ, मैं अपनी आईडी बिल्कुल नहीं बता सकती क्योंकि ये अलाउड नहीं है। हम ना तो अपना फ़ोन नंबर शेयर कर सकते हैं, ना अपनी ईमेल आईडी, ना अपनी टेलीग्राम, ना अपनी फेसबुक, ना इंस्टाग्राम, कोई भी आईडी शेयर करना हमें अलाउड नहीं है। तो आपको कोई भी बात है, कुछ भी है, कुछ पूछना है, आप EduTap की आईडी पे लिखो बात, मैं आपके साथ कनेक्ट कर लूँगी, बात कर लूँगी, आपको रिवर्ट भी कर दूंगी, ठीक है। आप प्लीज़ वहाँ पर मुझसे कनेक्ट करें, जो आप पूछना चाहते हैं पूछे। Very good Seema ji, full marks आए आपके, जिन लोगों के अच्छे मार्क्स, आसिफ कमल शाबाश फ्रेंड्स, वेरी गुड।
सदन जी क्लास तो कल भी होगी, बट कल साइंस की क्लास होगी, परसों भी साइंस की क्लास होगी, सैटरडे को साइंस का मॉक टेस्ट रखा है मैंने, और ट्यूसडे और वेनसडे को EVS की क्लास होती है, ठीक है। कभी-कभी सैटरडे को मैं EVS की एक्स्ट्रा क्लास भी ले लेती हूँ, तो आप उस हिसाब से ज्वाइन कीजिएगा। टेलीग्राम के चैनल पर जो हमारा वो होता है स्केड्यूल नेक्स्ट वीक का फ्रेंड्स, वो हमेशा ऐड किया जाता है, तभी कहती हूँ टेलीग्राम को ज्वाइन करो, स्केड्यूल भी मिल जाएगा आपको, सब कुछ मिल जाएगा। तो थैंक यू सो मच मेरे दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग, जुड़ने के लिए थैंक्स, बहुत बहुत धन्यवाद यार। आज आप 110, 120 बच्चे लाइव आए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Bye bye, take care.